हेलो एंड वेलकम दोस्तों, कैसे हो आप सब? आई होप आप सभी अच्छे होंगे, हेल्दी होंगे और खुश भी होंगे। तो शुरू करते हैं आज के एनालिसिस। आज की वीडियो में हम एनालिसिस करने वाले हैं इंडेक्स की विद डेटा, और हम एनालिसिस करेंगे weekly, daily and hourly chart पर। तो वीडियो में भी थोड़ा लंबा हो जाए तो एंड तक ज़रूर देखना, क्योंकि काफ़ी कुछ इंटरेस्टिंग निकल के आने वाला है आज की वीडियो में। ठीक है, तो जुड़े रहने के लिए वीडियो को पूरा देखो और सब्सक्राइब कर लो। चलो शुरू करते हैं। अगर हम देखते हैं निफ्टी को, सबसे पहले देखते हैं हम निफ्टी का। अगर हम देखें वीकली चार्ट में, यहाँ पे देख रहा हूँ दोस्तों, अब वीकली चार्ट में क्या हो रहा है, हमने क्या देखा जब ये करेक्शन हमें देखने को मिला था। इफ़ यू रिमेंबर, मैंने दोस्तों बोला था कि यहाँ से हमें अप साइड देखने को मिलेगी, और मैंने स्ट्रिक्टली बोला था कि यहाँ पे अब आप बाइंग करके चल सकते हो शॉर्ट टर्म के लिए, नॉट लॉन्ग टर्म के लिए। फिलहाल long term in the sense कि, कि अभी बाय कर लो, बहुत लंबा, बहुत लंबा तो ठीक है, बट थोड़ा लंबा मतलब एक दो महीने वाला वो नहीं। हाँ, बट यहाँ से हमें डेफिनेटली बाउंस बैक ज़रूर देखने को मिलेगा, मैंने बोला भी था। और इसके बाद भी देखोगे तो यही हुआ, हमें यहाँ पे एक बुलिश हरामी सिग्नल मिला, उसके बाद यहाँ से हमें कंफर्मेशन नहीं मिली। थोड़ा सा दिक्कत यहाँ पे क्या हुई कि कंफर्मेशन नहीं मिली, बट अगर एक चीज़ देखोगे यहाँ पे तो हमें प्योरली नीचे की साइड से रिजेक्शन देखने को मिला, और जो 15,700 का लेवल जो बार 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 और बार बार ही सपोर्ट का काम कर रहा है, तो वहीं से हमें एक स्ट्रॉन्ग बुलिश कैंडल देखने को मिली है दोस्तों। अब दोस्तों एक चीज़ देखो, अब बोलोगे कि ये तो सही है, अब आगे क्या, चलो आगे का मैं बताता हूँ। फिलहाल हमारे लिए जो पहला रेजिस्टेंस रहने वाला है ये, और मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, ठीक है, वैसे हमारी इतनी सी भविष्यवाणी तो सही हुई, यानी I am नहीं, मैं बन सकता हूँ, मैं हूँ नहीं हूँ अभी, पर मैं बन सकता हूँ एस्ट्रोलॉजर ना, जो भविष्यवाणी देखते हैं ना कि ये होगा तो ये हो गया, तो क्या लगता है इसको थोड़ा सा मतलब फील्ड चेंज करना चाहिए क्या? मजाक कर रहा हूँ। <laughs> तो होता क्या है देखो, अब यहाँ पे हमें रेजिस्टेंस देखने को मिलेगी क्योंकि यहाँ से पिछली बार करेक्शन हमें देखने को मिला था। तो जो 16,590 का लेवल है, 16,590 का, ये हमारे लिए फ़िलहाल एक रेजिस्टेंस का काम करने वाला on the basis of weekly, weekly basis पे अगर यहाँ पे हमें क्लोजिंग मिलती है, ध्यान रखना एक बार ऊपर बेशक चला जाए बट क्लोजिंग की मैं बात कर रहा हूँ क्योंकि हम वीकली चार्ट देख रहे हैं तो पहले वीकली बात करेंगे।
तो यहाँ पे 590 पे एक रेजिस्टेंस है, इससे ऊपर एक बार चला जाए, बट इससे ऊपर अगर क्लोजिंग नहीं देता, अगर होल्ड करता है तो वो अच्छा भी है और वो कहीं ना कहीं बुरा भी हो सकता है, बट मैं उसको अच्छा मानूंगा क्योंकि अगर हमें यहाँ से एक शार्प अप मूव देखने को मिल गया एक और, तो करेक्शन भी फिर उतना ही शार्प आता है। पिछली बार देखोगे जितनी बार भी शार्प हमें मूव देखने को मिल रहा है उससे स्ट्रॉन्ग हमें करेक्शन देखने को मिल रहा है। तो मैं चाहता हूँ यहाँ पे होल्ड करें, यहाँ पे थोड़ा सा होल्ड करे, एटलीस्ट एक कैंडल तो होल्ड करे, उसके बाद चले तो फिर मज़ा भी आएगा थोड़ा सा। अगर शार्प मूव देखते हैं तो शार्प करेक्शन आने के ज़्यादा वो रहते हैं। हालांकि ये बोलोगे कि Intraday ट्रेडिंग के लिए तो बहुत सही है, हाँ सही है, but I am talking about the थोड़ा सा लॉन्ग टर्म अपने पोर्टफोलियो के हिसाब से मैं बोल रहा हूँ कि थोड़ा रुक के चले तो थोड़ा बेस्ट रहेगा, अगर एकदम भागेगा तो दिक्कत हो जाएगी। तो ठीक है, वो उसको हम कंट्रोल नहीं कर सकते, टू बी वेरी फ्रैंक कोई भी कंट्रोल नहीं कर सकता कि एकदम भगाना है या रोकना है, वो मार्केट ही बताएगी। बट हाँ, अगर ऐसी सिचुएशन बनती है कि होल्ड होता है उसके बाद अप मूव शुरू होता है, देन डेफिनेटली उसके बाद हमें एक स्ट्रॉन्ग पाँच तीन चार पाँच परसेंट का आराम से वीकली बेसिस पे मूव देखने को मिल सकता है। But next week I am expecting a halt कि थोड़ा सा यहाँ पे रुके 590 तक। तो अभी 590 हमारे लिए फ़िलहाल एक रेजिस्टेंस का काम करने वाला है और 15,700 एक सपोर्ट का काम करने वाला है on the basis of weekly chart. चलो फिर डेली पे देख लेते हैं, डेली पे क्या है। अब डेली पे देखोगे तो मैंने इसकी बात करी है, ठीक है, weekly basis, sorry weekly basis पे हमने 15,590। अब डेली बेसिस पे कितने तक जा सकता है, चार्ट को देखो, हर एक उस पे देखना चाहिए, हर एक पहलू से देखना चाहिए। तो यहाँ पे 16,780 तक जा सकता है क्योंकि यहाँ तक एक बार पहले गया है। तो हमें डेली बेसिस पे अगर हम नेक्स्ट वीक की डेली के काउंट करें तो एक बार 780 तक का मूव देखने को मिल सकता है, उसके बाद में भी एक करेक्शन देखने को मिले उसके बाद। लेकिन वीकली बेसिस पे मैंने क्लोजिंग की बात करी 590 की, ठीक है। तो 780 डेली बेसिस पे एक बार अप साइड में मूव देखने को मिल सकता है, तो वो हमारे लिए अच्छा है। बट द थिंग इज, अगर मैं डेली की एक चीज़ और बात करूँ, यहाँ इसने होल्ड किया, बहुत अच्छी बात थी। उसके बाद इसने ब्रेक, यहाँ से सॉरी ब्रेकआउट दिया और उसके बाद दो कैंडल बनाई, बट ये दोनों कैंडल में ना स्ट्रेंथ नहीं मुझे कहीं भी दिख रही। तो अगर हमें गैप अप ओपनिंग मिलती है तो हम क्या कर सकते हैं, अब मैं आर्ली चार्ट पे आ जाऊँ एक बार। अगर हमें गैप अप ओपनिंग मिलती है तो डेफिनेटली डेफिनेटली मैं तो शॉर्ट करने की अपॉर्चुनिटी ढूंढूंगा, स्पेशली मंडे को, अगर गैप अप ओपनिंग मिलती है तो, ठीक है। अगर गैप डाउन ओपनिंग मिलती है तो एक बार शायद हमें थोड़ा सा रिएक्शन देखने को मिले और जो ये वाला एक सपोर्ट है यहाँ से वापस फिर अप मूव देखने को मिले। तो क्योंकि देखो स्विंग तो बनेगा, क्योंकि लगातार थोड़ा सा मूव हुआ है दो तीन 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 दिन, तो एक स्विंग तो हमें मिलेगा। तो वहाँ से हमें अगर गैप अप ओपनिंग मिलती है तो हमारा रिस्क रिवॉर्ड बहुत अच्छा हो जाएगा शॉर्ट करने के लिए। गैप डाउन ओपनिंग में रिस्क रिवॉर्ड थोड़ा सा सही सही सा रहेगा। तो अगर गैप डाउन ओपनिंग मिले तो हम शॉर्ट करेंगे, बट बहुत बड़े रिवॉर्ड के लिए नहीं। अगर गैप अप ओपनिंग मिलती है तो हम शॉर्ट करेंगे अच्छे रिवॉर्ड के लिए, और ये मंडे और ट्यूसडे मैक्सिमम, ठीक है। उसके बाद में भी ट्रेंड कंटिन्यू हो जाए तो मैं सिर्फ मंडे या ट्यूसडे में एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि हमें गैप अप ओपनिंग मिले और फिर हमें शॉर्ट करने की अपॉर्चुनिटी निफ्टी के अंदर स्पेशली मिल सकती है, ठीक है। और 16,000 फिलहाल देखने वाला एक सपोर्ट जोन रहेगा ही। चलो डेटा एक बार चेक कर लेते हैं, ठीक है, डेटा एक बार चेक कर लेते हैं। वैसे तो हमें चार्ट पे तो हमें पता लग गया, चार्ट पे, अच्छा चार्ट पे एक बार दोबारा बता देता हूँ। चार्ट पे डेली बेसिस में हमारे लिए सपोर्ट रहेगा पहला 16,000, उससे पहले सोलह हज़ार एक सौ साठ, सोलह हज़ार एक सौ साठ का एक लेवल है। टेक्निकल बेसिस पे मैं बता रहा हूँ, एक सौ साठ पैंसठ का एक लेवल है सपोर्ट जोन, वहाँ पे शायद थोड़ा सा होल्ड करें, ठीक है। उसके बाद शायद अप मूव देखें, अगर वो ब्रेक होता है तो 160 या 150 पॉइंट का हमें करेक्शन देखने को मिल सकता है, तो उसका हम ज़रूर फ़ायदा उठाएंगे, ओके। तो डाउन साइड में ये रहेगा, अप साइड में 16,590 ऑन द टॉप लेवल, उससे पहले 16,301 रेजिस्टेंस लेवल है, वो भी ब्रेक होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। आगे तो हर 100 पॉइंट पे क्या है, एक जैसे 16,300, 16,400, 16,500 पे रेजिस्टेंस बना हुआ है, ठीक है। यहाँ पे दो दिन हमें कंसोलिडेशन देखने को मिली है, तो अगर गैप अप ओपनिंग होती है तो करेक्शन स्ट्रॉन्ग आ सकती है। और अगर गैप अप ओपनिंग के बाद होल्ड करता है, एक चीज़ का जरूर ध्यान रखना, ये नहीं कि गैप अप ओपनिंग हुई और शॉर्ट कर दिया, सेटअप बनने देना, सेटअप बनने देना दोस्तों, ठीक है। तो उसके बाद हम अगर वो अपसाइड में मूव करना शुरू कर देता है तो हम उसी के अकॉर्डिंग ही चलेंगे, हम ट्रेड करेंगे दोस्तों इन द मोमेंट, जैसे मार्केट बोलेगी ऐसे हम चलेंगे, ओके। ये जस्ट हम एक प्रेडिक्शन कर रहे हैं, मेरी एक, मुझे ऐसे लगता है कि प्रोबेबिलिटीज़ हैं कि एक करेक्शन हमें देखने को मिलना चाहिए। निफ्टी के अंदर शायद छोटा करेक्शन हमें देखने को मिलेगा, जब बैंक निफ्टी की बात करेंगे तो उसमें मैं बताऊंगा। तो यहाँ पे अगर हमें सपोर्ट की बात करूँ तो देखो हर, सॉरी रेजिस्टेंस की बात करूँ तो हर 100 पॉइंट पे 300 पे, 400 पे, 500 पे, 300 पे सिक्सटी सिक्स थाउजेंड के अराउंड, यहाँ भी सिक्सटी सिक्स थाउजेंड के अराउंड, यहाँ seventy seven thousand, seventy eight thousand के अराउंड। कॉल साइड में ओपन इंटरेस्ट डेटा बिल्टअप है, that represent a strong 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 resistance for now, ठीक है। तो इसलिए एकदम ट्रेंडिंग अपसाइड मूव आना थोड़ा सा रिस्की रहेगा, क्योंकि, अ, पीसीआर भी थोड़ा सा हाई पे है फिलहाल। और हाँ विक्स डाउन है, बट विक्स डाउन है इसका मतलब ये नहीं कि अप मूव स्ट्रॉन्ग ही आएगा, क्योंकि जब विक्स अप था तब भी हमने धीरे धीरे अपसाइड तो अपसाइड तो देखी है, धीरे धीरे हम ऊपर आए हैं, तो धीरे धीरे हम नीचे आएंगे, एकदम भी नहीं गिरेंगे, क्योंकि डाउन साइड में सपोर्ट देखोगे तो पहला सपोर्ट 16,200 भी अच्छा खासा बना है, जिसके अंदर 65,000 ओपन इंटरेस्ट डेटा परसों ही ऐड हुआ है। उससे उसके बाद 16,000 जिसकी मैं बात कर रहा हूँ, एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जो उनका काम करने वाला है। ठीक है, तो इन लेवल्स को हम ज़रूर ध्यान रखेंगे। डेटा सजेस्ट कर रहा है कि इतना स्ट्रॉन्ग मूव नहीं आएगा किसी भी साइड में, बट जितना भी आएगा हम उसका फ़ायदा ज़रूर लेंगे। ओके, अब बात कर लेते हैं बैंक निफ्टी की। वीकली चार्ट पे बैंक निफ्टी को अगर देखोगे तो ये ट्रेंड लाइन के बिल्कुल पास आ गया। जैसे कि मैंने यहाँ पे ही बोला था, जिस दिन ये करेक्शन हमें देखने को मिला तो मैंने बोला था नेक्स्ट वीक हमें अपसाइड देखने को मिलेगी, और नेक्स्ट वीक अब 3 वीक हो गए हैं तो हमें अच्छी खासी अपसाइड देखने को मिली है। और बैंक निफ्टी ज़्यादा स्ट्रेंथ में निफ्टी से। अब इसका मतलब क्या है? इसका मतलब सीधा सा है, अगर बैंक निफ्टी में गैप अप मिले तो मैं बोलूँगा शॉर्ट करने की अपॉर्चुनिटी ज़रूर ज़रूर ढूंढना। तो वीकली अगर मैं बात करूँ तो पहला जो हमारे लिए रेजिस्टेंस का काम होने वाला है वो होने वाला है पैंतीस हज़ार नौ सौ पचास। पैंतीस हज़ार नौ सौ पचास एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस जोन है नेक्स्ट वीक के लिए, और वहीं से हमें शायद करेक्शन देखने को मिले। अगर वहाँ से करेक्शन देखने को मिले तो फिर नेक्स्ट एक डाउन साइड हमें देखने को मिलेगी। अगर यहाँ से ब्रेक करके सस्टेन करके फिर कंटिन्यू करें तो शायद बैंक निफ्टी का जो एक लोअर लो का फॉर्मेशन है वो ब्रेक हो जाएगा और हमें एक नया ट्रेंड मिल सकता है। तो कुछ भी हो सकता है क्योंकि bank Nifty is very close to their down side trend line. Okay, तो वीकली बेसिस पे तो ये है अपसाइड में कि पैंतीस हज़ार नौ सौ पचास लिख लेना लेवल, पैंतीस हज़ार नौ सौ पचास एक देखने वाला रेजिस्टेंस रहेगा जब तक ये ब्रेक नहीं होता। ठीक है, डाउन साइड में तो मैं इस कैंडल को ही मानूंगा फिलहाल एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन का काम जो हमारे लिए करने वाली है वो है तैंतीस हज़ार का लेवल है हमारा, तैंतीस हज़ार पाँच सौ सत्तर या फिर तैंतीस हज़ार छः सौ के अराउंड मान लो। ठीक है, थोड़ा मैं अपसाइड से ले लेके चल रहा हूँ, ये मूव स्ट्रॉन्ग था तो इतना करेक्शन मैं बिल्कुल भी एक्सपेक्ट नहीं कर रहा, तो तैंतीस हज़ार छः सौ डाउन साइड में हमें सपोर्ट का काम करेगा on the basis of weekly, weekly basis पे, वीकली चार्ट की मैं बात कर रहा हूँ। डेली देखते हैं। अब डेली में मैंने क्यों बोला, देखो एक चीज़ समझना, मैंने डेली में क्यों बोला कि जब अगर गैप अप ओपनिंग मिले तो डेफिनेटली शॉर्ट करना है। अगर पिछली बार देखोगे तो बैंक निफ्टी इसी तरह भागा था और फिर वहाँ से एक गैप डाउन ओपनिंग मिली और अच्छा खासा हमें करेक्शन देखने को मिला था। ठीक है, उसके बाद ये कंसोलिडेट किया, फिर गैप अप ओपनिंग और फिर इतना बड़ा करेक्शन हमें देखने को मिला था। तो अभी क्योंकि ये वन साइड वन वे भागा है तो चांसेस हैं अगर गैप अप ओपनिंग मिलती है तो हमें यहाँ पे एक कैंडल करेक्शन कैंडल जरूर देखने को मिलेगी। तो इसलिए बैंक निफ्टी में शॉर्ट में जाने में मुझे ज़्यादा कंफर्ट लग रहा है एज़ कंपेयर टू निफ्टी, क्योंकि Nifty slowly and steadily move कर रहा है। ओके, तो बैंक निफ्टी में हम शॉर्ट करने की ज़्यादा अपॉर्चुनिटी ढूंढेंगे। वन मोर रीजन इज, अगर मैं मूविंग एवरेज की बात करूँ, ठीक है, तो ये देखो मूविंग एवरेज मैं बोलता हूँ ना जैसे हमेशा कि हमें ये चूज़ करने के लिए नहीं मैं यूज़ करता कि मुझे एग्जीक्यूशन कहाँ करना है, बट एग्जीक्यूशन कहाँ नहीं करना है, ठीक है, और किस साइड में नहीं करना वो मुझे जो है हमेशा मूविंग एवरेज बताते हैं। सबका अपना नज़रिया होता है देखने का। मेरा दोस्तों ये नज़रिया है, यहाँ मूविंग एवरेज से प्राइस जो बहुत ज़्यादा दूर है और ऐसा कभी नहीं होता कि मूविंग एवरेज से दूर होने के बाद प्राइस और भी दूर चला जाएगा, या तो यहाँ होल्ड करेगा या फिर यहाँ पे हमें करेक्शन देखने को मिल सकती है। अगर होल्ड करेगा, ठीक है, तो भी एक करेक्शन तो मुझे डेफिनेटली देखने को मिल सकती है आपको भी, ठीक है। बट अगर करेक्शन आता है तो थोड़ा स्ट्रॉन्ग करेक्शन हमें शायद देखने को मिल सकता है गैप अप ओपनिंग पे, इसलिए मैं इसको बोल रहा हूँ, ठीक है। तो मूविंग एवरेज का हम सिर्फ तभी यूज़ करेंगे, ठीक है। आर एस देखो कोई भी इंडिकेटर ना बहुत सारे लोग इसलिए यूज़ करते हैं, बट सबका देखो अपना पर्सपेक्टिव होता है, अपना तरीका होता है दोस्तों यूज़ करने का। मेरा तरीका थोड़ा अलग है, मेरा तरीका ये होता है कि मुझे कहाँ ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करनी है, इसलिए मैं जो है मूविंग एवरेज और आर एस आई का यूज़ करता हूँ कभी कभार। मूविंग एवरेज मैं हमेशा यूज़ करता हूँ, वो मुझे बताता है कि मुझे इतनी दूर पे या मुझे यहाँ पे एग्जीक्यूशन नहीं करना है, ठीक है। बहुत सारे लोग इसलिए यूज़ करते हैं कि उनको एग्जीक्यूशन कहाँ पे करना है, सबका अपना तरीका होता है। बट मेरा है कि मुझे यहाँ पे अब अप साइड में कोई एग्जीक्यूशन नहीं करना है फिलहाल, स्पेशली बैंक निफ्टी के अंदर, क्योंकि यहाँ प्राइस एक्शन भी खुद ही बता रहा है। देखो प्राइस एक्शन सीधा एक शार्प हमें अप साइड देखने को मिली है, तो डेफिनेटली यहाँ पे वो प्राइस एक्शन सीधा सीधा कह रहा है कि नहीं भैया थोड़ा रुको भाई साहब, कहाँ भाग रहे हो, इतनी भी क्या जल्दी हो गई भगाने की। और द सेकेंड थिंग इज हम ट्रेंड लाइन के बहुत पास हैं, ट्रेंड लाइन के बहुत पास हैं, दैट मीन्स यहाँ से डेफिनेटली करेक्शन देखने को मिलेगा। अगर हमें सीधा यहाँ पे एक कैंडल मिल गई तो करेक्शन बहुत स्ट्रॉन्ग आएगा। तो मैं चाहता हूँ एक बार यहीं पे हमें करेक्शन मिल जाए एक छोटा सा, उसके बाद अपसाइड मूव अगर देखने को मिले तो शायद हमें एक नया हायर हाई फॉर्मेशन देखने को मिले, अदरवाइज थोड़ा सा मुश्किल रहेगा यहाँ पे, ठीक है। तो इस चीज़ को हमें ज़रूर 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 ध्यान रखना है। चलो डेटे के अकॉर्डिंग, डेटा के अकॉर्डिंग हम चेक कर लेते हैं कहाँ पे क्या लेवल्स बन रहे हैं। अब पैंतीस हज़ार पे ही strong level, strong support level बना हुआ है, यहाँ पे देखोगे तो पैंतीस हज़ार पे एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है, जब तक ये है तब तक बहुत बढ़िया है। उसके बाद इस पे तो हमें टेक्निकली सॉरी डेटा वाइज तो सिर्फ चौंतीस हज़ार पाँच सौ पे ही सपोर्ट दिख रही है, बट बैंक निफ्टी में डेटा मेरे ख्याल से इतना लाइक सॉरी इतना वो काम नहीं करता यार बैंक निफ्टी में डेटा। मैंने कई बार नोट डाउन किया है कि ये वाला डेटा हो, क्योंकि उसमें वॉलेटिलिटी बहुत ज़्यादा होती है, तो इसलिए मे बी यही रीज़न है। और बड़े ट्रेडर सारे बैंक निफ्टी में ही ट्रेड करते हैं, इसलिए वहाँ पे डेटा थोड़ा सा कहीं ना कहीं इतना हेल्प नहीं करता, निफ्टी में थोड़ा ज़्यादा हेल्प करता है, ये चीज़ मैंने देखी है थोड़ा मेरे एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग। अपसाइड में देखूँ तो मुझे सीधा सा एक पैंतीस हज़ार पाँच सौ पे रेजिस्टेंस देखने को मिल रहा है, उससे पहले कोई खास रेजिस्टेंस है नहीं है। तो अपसाइड में हमें पैंतीस हज़ार पाँच सौ पे पैंतीस हज़ार पाँच सौ पे, यानी लगभग यहाँ पे एक रेजिस्टेंस देखने को मिल सकता है। अगर ये पैंतीस हज़ार पाँच सौ के अराउंड खुले बैंक निफ्टी तो, तो और बढ़िया, फिर तो शॉर्ट करने में और भी मज़ा आएगा, ठीक है, फिर तो शॉर्ट करने में और भी मज़ा आएगा पैंतीस हज़ार पाँच सौ के अकॉर्डिंग अगर गैप अप ओपनिंग होती है तो वो कल को पता लगेगा होगी कि नहीं होगी, तो वहाँ तो फिर और मज़ा आएगा शॉर्ट करने में। अगर डाउन होती है तो देखते हैं, फिर रिस्क रिवॉर्ड उसी तरह जैसे निफ्टी में थोड़ा कम रह जाएगा। तो इसी तरीके से हम इन लेवल्स को ध्यान रखेंगे। पैंतीस हज़ार पाँच सौ एक रेजिस्टेंस लेवल है फिलहाल on the daily basis. Weekly basis पे पैंतीस हज़ार नौ सौ पचास एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है वीकली बेसिस पे मैं बता रहा हूँ। डेली बेसिस पे फिलहाल पैंतीस हज़ार पाँच सौ। डाउन साइड में अगर मैं बात करूँ तो पैंतीस हज़ार खुद एक सपोर्ट है, और उससे पहले पैंतीस हज़ार पैंतीस हज़ार से पहले और सॉरी पैंतीस हज़ार के बाद एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन का काम कहाँ पे आएगा, यहाँ पे आएगा, ठीक है, पैंतीस हज़ार आठ सौ के अराउंड। तो पैंतीस हज़ार सेकंड सपोर्ट होगा और पैंतीस सॉरी चौंतीस हज़ार आठ सौ एक सेकंड सपोर्ट होगा और पैंतीस हज़ार हमारा पहला सपोर्ट हो जाएगा और ये रास्ता यूं ही कट जाएगा और ये दिन यूं ही कट जाएंगे, ठीक है। तो चलो आई होप आपको ये लेवल्स क्लियर हो गए होंगे। ये मेरा रीजंस सॉर्ट करने के मैंने बिल्कुल क्लियर कर दिया कि क्यों मैं सॉर्ट करना चाह रहा हूँ, टेक्निकली बेसिस पे और डेटा के लेवल पे भी मैंने बताया है, ठीक है। और एक Symfreen पे मुझे गाना याद आ रहा है, थोड़ा सा गा के गुनगुना के बताता हूँ कि यूं ही यूं ही कट जाएंगे ये दिन साथ चलने से, है ना, इतनी लाइन याद आई, सॉरी। चलो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, ये कंटेंट अच्छा लगा हो, मेरे बताने का तरीका अच्छा लगा हो, मैं बहुत कोशिश करता हूँ सिंपल वे से बताने की, जितना मैं सिंपल कर पा रहा हूँ मैं उतना करने की कोशिश कर रहा हूँ। एंड आई होप, मैं खुद से उम्मीदें रखता हूँ कि मैं और भी ज़्यादा सिंपल तरीके से कैसे बताऊँ, और भी इंटरेस्टिंग तरीके से, फ़न तरीके से, फ़न मतलब थोड़ा मज़ा आना चाहिए ना, तो उस तरीके से मैं कैसे बताऊँ दोस्तों, उस पर फिलहाल काम चल रहा है। And you will see slowly and steadily I will improve my way of communicating, communicating बोलेंगे। चलो किसी को गुस्सा आ रहा है बाहर। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। My name is Sandeep, we are from Symfreen. जय हिंद।